राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी सिर्फ पंद्रह रुपये में बनने वाले बहुत ही सॉफ्ट और एकदम स्वादिष्ट पेड़े की रेसिपी, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। और इसको बनाने के लिए आपको यहाँ पर ना तो मावा चाहिए, ना ही आपको कोई चाशनी बनानी है, ना ही आपको यहाँ पर कंडेंस मिल्क की ज़रूरत पड़ेगी। बिना मिल्क पाउडर मलाई के हम बहुत ही टेस्टी पेड़े बना करके तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, इन पेड़ों को बनाने के लिए हमें यहाँ पर लेने हैं बिस्किट। तो मैंने यहाँ पर दो तरह के बिस्किट लिए हैं। एक मैंने यहाँ पर लिए हैं चॉकलेट क्रीम वाले बिस्किट और एक जो यहाँ पर मैरीगोल्ड वाले आते हैं वो मैंने यहाँ पर लिए हैं। तो मैंने यहाँ पर ये शुगर फ्री वाले जो बिस्किट लिए हैं ये पतंजलि के लिए हैं और आप यहाँ पर अपनी पसंद के ले सकते हैं, जो भी आप खाना पसंद करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इन पेड़ों को बनाने के लिए यहाँ पर इस तरीके के चॉकलेट वाले क्रीम वाले बिस्किट लेने हैं और यहाँ पर प्लेन इस तरह के शुगर फ्री वाले बिस्किट लेने हैं। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पर लेने हैं जो चॉकलेट वाले क्रीम वाले बिस्किट हैं, उनको हमें ग्राइंडिंग जार में डाल करके इसका फाइन सा पाउडर बना करके तैयार कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है मैंने बिल्कुल फाइन सा पाउडर बना करके तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर आपको जितने पेड़े बनाने हैं उसी हिसाब से आप यहाँ पर बिस्किट की क्वांटिटी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक पाँच वाला जो बिस्किट का पैकेट आता है वो लिया है और एक दस वाला जो आता है वो लिया है और इनसे यहाँ पर हमारे पाँच पेड़े बन करके तैयार हो जाएंगे। तो जितने भी आपको पेड़े बनाने हैं उसी हिसाब से आप यहाँ पर बिस्किट की क्वांटिटी ले सकते हैं। अब जो हमारा चॉकलेट वाला पाउडर है उसको हमें एक साइड में निकाल करके रख लेना है। अगर आपको यहाँ पर इसको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाना है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स को पीस कर भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर बहुत ही सिंपल तरीके से बना करके तैयार किया है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें, बच्चे हों बड़े हों सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो अब हमें यहाँ पर दूसरे वाले बिस्किट को भी इस तरीके से टुकड़ों में तोड़ करके डाल देना है और बिल्कुल फाइन सा हमें यहाँ पर इसका भी पाउडर बना करके तैयार कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर इस तरीके का पाउडर बना करके तैयार कर लेना है, बिल्कुल बारीक इसको पीस लेना है। तो बिस्किट के पाउडर को हमें दूसरे बर्तन में अलग से निकाल करके रख लेना है। दोनों को हमें अलग अलग रखना है और इसको बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए दूध। तो यहाँ पर हमें ठंडा दूध लेना है, इस बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो उबला हुआ दूध हमें यहाँ पर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ पर इसमें मीठा कम है तो इस वाले बिस्किट में हमें यहाँ पर डालनी है पिसी हुई चीनी। अगर आप यहाँ पर कम मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं या फिर नॉर्मल भी खाते हैं तो आप इस तरीके से दो चम्मच चीनी का जो पाउडर है वो पीस करके डाल देना है। अब हमें यहाँ पर डालना है इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए।
तो आधी छोटी चम्मच हमें यहाँ पर इलायची का पाउडर डालना है। अब हमें यहाँ पर लेना है दूध। तो जो हमने ठंडा दूध फ्रिज का रखा हुआ है वो डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हमें यहाँ पर डालना है, ज़्यादा हमें यहाँ पर नहीं डालना है। इसको बिल्कुल हमें टाइट सा गूँथ करके तैयार करना है। जो इसका डो लगा करके तैयार करना है वो हल्का सा हमें यहाँ पर टाइट लगाना है। तो इसीलिए हमें यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके दूध को डालते जाना है। तो फ्रेंड्स, बिना गैस जलाए बहुत ही टेस्टी हम यहाँ पर मिठाई बना करके तैयार करेंगे। आप जिसको भी खिलाएंगे वो आपको पता ही नहीं पाएगा कि आपने यहाँ पर बिस्किट से बना करके तैयार की है। इतनी ज़्यादा ये टेस्टी बन करके तैयार होती है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इस तरीके का हमें यहाँ पर एक टाइट सा डो लगा करके तैयार कर लेना है। तो इस डो को लगाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन चम्मच जो है दूध का प्रयोग किया है। तो यहाँ पर अब हमें दूसरे वाला जो डो है वो भी लगा करके तैयार कर लेना है। तो इसको लगाने के लिए हमें यहाँ पर एक चम्मच या दो चम्मच के करीब दूध लगा है। तो यहाँ पर ज़्यादा हमें नहीं डालना है, बस इतना ही डालना है, क्योंकि ये जो है बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है। तो इसलिए हमें यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके दूध को डालते जाना है। तो टोटल यहाँ पर दो चम्मच के करीब इसमें जो है दूध लगा है। और अब हमें यहाँ पर इस तरीके से हाथों की मदद से अच्छे से इसको मैश कर लेना है। मैश करने के बाद अब हमें यहाँ पर इसका एक डोसा लगा करके तैयार कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने यहाँ पर दोनों डो लगा करके तैयार कर लिए हैं। तो अब हमें यहाँ पर बनानी है इसकी मिठाई। तो अब हमें यहाँ पर हाथों पर थोड़ा सा देसी घी लगा लेना है। इससे जो है मिठाई के अंदर बहुत ही अच्छी शाइन आएगी और हाथों पर भी नहीं चिपकेंगे। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर इसको अच्छे से एक बारी और हमें यहाँ पर इस तरीके से मैश कर लेना है और इस तरीके से हमें यहाँ पर इसको राउंड राउंड शेप में दे देना है। इस तरीके से बराबर करने के बाद अब हमें यहाँ पर इसको बराबर हिस्से में इसकी लोइयाँ तोड़ करके तैयार कर लेनी है। तो मैंने यहाँ पर पाँच लोइयाँ तोड़ी हैं और इस तरीके से हमें इसको बराबर बराबर कर देना है। अब हमें यहाँ पर इसको इस तरीके से राउंड राउंड शेप में दे देना है, जैसे हम यहाँ पर गुलाब जामुन बनाते हैं इस तरीके की हमें यहाँ पर शेप दे देनी है। देखने में ये बिल्कुल गुलाब जामुन जैसे लग रहे हैं। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर सभी बॉल्स को बना करके तैयार कर लेना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बॉल्स का साइज़ जो है बिल्कुल छोटा रखना है, ज़्यादा बड़ी हमें यहाँ पर बॉल्स बना करके तैयार नहीं करनी है। तो इस तरीके से छोटे छोटे यहाँ पर हमें बॉल्स बना करके तैयार कर लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सभी बॉल्स को हमने बना करके तैयार कर लिया है। अब हमें जो दूसरा डो लगा करके रखा था उसको भी सेम इसी तरीके से हमें यहाँ पर हाथों पर घी लगा करके इस तरीके से राउंड राउंड यहाँ पर हमें इसको कर लेना है। अब हमें यहाँ पर इसकी लोइयाँ तोड़ करके तैयार कर लेनी है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर इसको भी बराबर बराबर हिस्सों में तोड़ करके तैयार कर लेना है। अब हमें यहाँ पर एक लोई को लेना है और इस तरीके से हमें यहाँ पर इसको हथेली की मदद से इस तरीके से चिकना कर लेंगे और इसको हल्का सा हमें फैला लेना है। तो इस तरीके से हल्का सा हमें यहाँ पर फैलाने के बाद इस तरीके से बॉल को इसके अंदर बीच में रखना है और बहुत ही आसानी से ये फोल्ड हो जाती हैं और इस तरीके से इसको अच्छे से फोल्ड कर देना है।
फोल्ड करने के बाद अब हमें यहाँ पर इसको इस तरीके से गोल गोल घुमा लेना है और इस तरीके से फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी हमारे जो पेड़े बन करके तैयार हो जाते हैं। तो आप दिवाली पर या फिर किसी भी ओकेज़न पर या फिर कोई भी अचानक से मेहमान आ जाए तो भी आप इनको बना करके तैयार कर सकते हैं। बहुत ही इंस्टेंट बनने वाले पेड़े हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें यहाँ पर इसको शेप दे देनी है। शेप आप यहाँ पर अपनी पसंद की कोई भी दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इस तरीके से पेड़े वाले जो शेप यहाँ पर इसको दी है। तो फ्रेंड्स, टू इन वन हमारी जो है मिठाई बन करके तैयार हो चुकी है। अंदर से बहुत ही टेस्टी चॉकलेटी हमारी जो है मिठाई लगेगी और बाहर से भी बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो इसी तरीके से बाकी की सभी मिठाई को बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सभी पेड़ों को बना करके तैयार कर लिए हैं और आप देख सकते हैं देखने में कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। तो इसको और भी हमें यहाँ पर सुंदर बनाना है तो इसके लिए हमें यहाँ पर करनी है इसकी गार्निश। तो मैंने यहाँ पर चांदी के वर्क से इसकी गार्निश की, आप यहाँ पर अपनी पसंद के किसी भी ड्राई फ्रूट से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स लीजिए तैयार है मिनटों में सिर्फ पंद्रह मिनट में बिना गैस जलाए बहुत ही टेस्टी पेड़े की रेसिपी। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बीच में से कट करेंगे और आप देखिए कितनी बढ़िया टू इन वन हमारी जो है मिठाई बन करके तैयार हुई है, एकदम चॉकलेटी और बहुत ही सॉफ्ट। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।